Noise Evolve 3 one of the popular watch थी ढाई हजार से लेके तीन हजार के सेगमेंट में जब वो लॉन्च हुई थी। उसका upgraded variant noise evolve 4 दो दिन पहले लॉन्च हो चुका है। आप ऑनलाइन इसको इजीली परचेज कर सकते हो। नॉर्मल स्ट्रैप वाला वेरिएंट है तीन हजार नौ सौ निन्यानवे में और मेटल स्ट्रैप वाला वेरिएंट चार हजार नौ सौ निन्यानवे में। सारे लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में है। बट एक चीज इंपॉर्टेंट है, इस वॉच को लेके मेरे ओपिनियंस बहुत ज्यादा डिफरेंट है, तो आपको जरूर देखना चाहिए कि इस वॉच को एक्चुअली आपको कंसीडर करना भी है या नहीं करना है। 1.46 इंचेस की एमोलेड ऑलवेज ऑन डिस्प्ले मिलती है, पुराने वाले में 1.41 इंचेस की मिलती थी। 600 निट्स की ब्राइटनेस है, 60 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट है, स्क्रॉलिंग फंक्शनल क्राउन के साथ आती है। True sync advance Bluetooth calling technology का सपोर्ट है, dial pad, call history, contact syncing सारे सपोर्ट आपको मिल जाते हैं। एक चीज इसमें डिफरेंट है, वो है रैपिड हेल्थ सूट का सपोर्ट। Let's say अगर आपको SpO2 की ट्रैकिंग करनी है तो उस टाइम वॉच आपकी SpO2 की ही ट्रैकिंग करेगी मोस्टली वॉचेस। बट इसके साथ ये चीज डिफरेंट है कि आपने एक बार क्लिक करा तो आपके SpO2, heart rate और सारी फिटनेस ट्रैकिंग वन क्लिक पे हो जाएगी। और ऐसा फीचर्स मुझे लगता है सारी अदर वॉचेस को देना ही चाहिए। इसमें फीमेल मेंस्ट्रुअल साइकिल का भी सपोर्ट आपको मिल जाता है, तो फीमेल्स के लिए काफी आइडियल चॉइस हो सकती है। अप टू सेवन डेज की बैटरी लाइफ है, कंपनी क्लेम करती है, बट evolve 3 भी आराम से चार से पांच दिन का दे देती थी और इसको भी हैवी यूजेस पे तीन से चार दिन का आराम से बैटरी बैकअप निकाल पाओगे। हंड्रेड ज्यादा स्पोर्ट्स मोड है, हंड्रेड ज्यादा watch faces है, I P sixty eight resistance है, ब्लूटूथ वर्जन 5.3 का सपोर्ट है, ditto same to same. Weather, music, camera control का ऑप्शन मिल जाता है, including smart reminder and calculator. एक और इसमें स्पेशल चीज है, वो है SOS टेक्नोलॉजी का सपोर्ट। अगर आपको SOS नहीं पता तो इमरजेंसी सिचुएशन में कुछ ही सेकंड में आपके फेवरेट कॉन्टैक्ट को कॉल चली जाएगी। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है सेफ्टी के पॉइंट ऑफ व्यू से। आपका बच्चा है या फिर आपकी फीमेल पार्टनर है, सिस्टर है या आप मेल भी हो, तो इस चीज को जरूर यूज करना चाहिए। SOS function is very important. एक साल की वारंटी है और ये वाला मॉडल तीन हजार नौ सौ निन्यानवे में अवेलेबल है। अगर आप इसका मेटल स्ट्रैप वाला मॉडल लेना चाहते हो तो चार हजार नौ सौ निन्यानवे में भी वो भी अवेलेबल है। अब इस वॉच में जो सबसे बड़ा प्रो है वो है one click rapid health technology का सपोर्ट, जो कि इस रेंज की किसी भी वॉच में आपको देखने को नहीं मिलेगा अमेज फिट के अलावा। दूसरा है SOS टेक्नोलॉजी का सपोर्ट, इस रेंज में नहीं देखने को मिलता, ऑल्दो अभी फायरबोल्ट ने एक वॉच लॉन्च करी है जिसमें जीपीएस का सपोर्ट मिल जाता है। सो नई इनोवेशंस आ रही हैं। अब इसमें कौन क्या है कि अगर आपको वॉइस असिस्टेंस यूज करना है तो उसका सपोर्ट आपको देखने को नहीं मिलता, वो आपके लिए डिसअपॉइंटमेंट हो सकती है। और एक जो मेजर डिसअपॉइंटमेंट है वो है क्विक रिप्लाईज का सपोर्ट। जैसे मैसेंजर या किसी भी एप्लीकेशन पे आप क्विक रिप्लाई नहीं करोगे, जो कि मोस्टली डेढ़ से दो हजार की वॉचेस में होता ही होता है। अगर आप मेरा ओपिनियन जानो ना, evolve 3 करंटली एक हजार नौ सौ निन्यानवे में अवेलेबल है दो हजार के बजट में। उसका पूरा रिव्यू कर रखा है, इस वीडियो को जरूर देख सकते हो। बाकी डिस्प्ले में बहुत ज्यादा डिफरेंस नहीं है, केवल 100 निट्स ब्राइटनेस का डिफरेंस है और स्लाइटली डिस्प्ले बिगर है। स्ट्रैप इसका थोड़ा सा डिफरेंट है, अदरवाइज ऑलमोस्ट जितने भी स्पेसिफिकेशन है ना सब डिट्टो सेम टू सेम है। दो चीजें आपको डिफरेंट मिल जाती है कि इसमें आपको रैपिड हेल्थ का सपोर्ट मिल जाता है और SOS टेक्नोलॉजी का सपोर्ट मिल जाता है। अगर ये दोनों आपके लिए मस्ट नहीं है तो डेफिनेटली evolve 3 को आप डेफिनेटली कंसीडर करो 2000 के बजट में, क्योंकि ये ऑलमोस्ट डबल रेंज में आती है। इस चीज को ध्यान रखना, केवल दो फीचर्स के लिए आप डबल रेंज पे कर रहे हो, अदरवाइज एवरीथिंग is same. एक और इंपॉर्टेंट चीज मैं आपको बता देता हूँ, वॉचेस की एक्यूरेसी हमेशा 90 टू 95% ही रहेगी। तो अगर आपकी कोई मेडिकल स्पेशल कंडीशन है देन वॉचेस की एक्यूरेसी पे कभी भी आप रिलाई ना करें। अभी भी कोई कंफ्यूजन है प्लीज कमेंट, दो घंटे में रिप्लाई मिल जाएगा।